आज तीन तस्वीरें सामने उभर कर आती हैं दोस्तों। जब राहुल गांधी देश के गरीब श्रमिकों से मुलाकात करते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकसभा में प्रवेश करते हैं, सारी कार्रवाई रुक जाती है, लोग मोदी मोदी के नारे लगाते हैं, लोकसभा अध्यक्ष देखते रह जाते हैं। यहां पर सदन की मर्यादा पर कोई आंच नहीं आ रही है। और तीसरी तस्वीर, बिहार में लगातार पुल गिर रहे हैं, tejashwi yadav ये मुद्दा लगातार उठा रहे हैं और सुशासन बाबू पर सवाल खड़े कर रहे हैं। और अब तो मामला सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंच गया। जाहिर सी बात है, डबल इंजन की सरकार पर यह एक बहुत बड़ा सवाल है। मगर मैं शुरुआत करना चाहूंगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की संसद के अंदर धमाकेदार एंट्री से। मैं कुछ देर बाद आपको बताऊंगा कि गरीबों से जाकर राहुल गांधी मिल रहे हैं। मैं नहीं जानता हूं कि इससे वोट मिलते हैं या नहीं, मगर वो मुलाकात जरूर कर रहे हैं। मगर ये जो वीडियो मैं पहले आपको दिखाने जा रहा हूं ना दोस्तों, इसे ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि चाहे ओम बिरला हो, चाहे राज्यसभा के सभापति हो, यानी कि जगदीप धनखड़, ये लोग लगातार विपक्ष पर यह आरोप लगाते हैं कि आप संसद की मर्यादा का उल्लंघन कर रहे हैं। अब ये एक मिनट का वीडियो देखिएगा। मनोज तिवारी कुछ कह रहे हैं और अचानक प्रधानमंत्री का प्रवेश होता है, सब कुछ रुक जाता है। ओम बिरला साहब उनकी तरफ देखते हैं, मोदी मोदी के नारे लगते हैं। ओम बिरला साहब को कायदे से कहना चाहिए था कि मनोज तिवारी कोई बात कह रहे हैं, इसमें आप गतिरोध पैदा नहीं कर सकते हैं। उन्हें कहना चाहिए था। कल्पना कीजिए अगर यही नजारा राहुल गांधी के एंट्री पर होता तो क्या होता। मैं दावे के साथ कह सकता हूं ओम बिरला साहब यह जरूर कहते कि देखिए संसदीय मर्यादा का उल्लंघन हो रहा है। देखिए नजारा क्या था और खुद आप फैसले पर पहुंचिए, निष्कर्ष पर पहुंचिए, ये हो क्या रहा है।
दुनिया से राजनीति में आते हैं उनके लिए एक बड़ा एग्जाम्पल था। मैंने अध्यक्ष जी दी मोदी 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 भारत माता की। अध्यक्ष जी, मैं जब अध्यक्ष जी जब मैं पहली बार यहां आया था तो हमने देखा देश के होने वाले प्रधानमंत्री उन सीढ़ियों पर माथा रख के आगे बढ़ रहे थे।
बताइए, अब कल्पना कीजिए कि प्रधानमंत्री की जगह यहाँ पर राहुल गांधी होते और वो एंट्री करते, कोई विपक्ष का सांसद कुछ बोल रहा होता और वो चुप हो जाता, तब क्या होता बताइए? ओम बिरला साहब उस वक्त जरूर कहते कि ये क्या हो रहा है, संसद की कोई मर्यादा नहीं है क्या? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस देश के प्रधानमंत्री हैं और खुद को बार-बार प्रधान सेवक बताते हैं, मगर इससे अंदाजा लगता है जैसे एक देश का महाराजा जो है अपने दरबार में प्रवेश कर रहा है। ओम बिरला साहब के चेहरे पर किस तरह से मुस्कान रहती है जब प्रधानमंत्री भाषण देते हैं, हमने सबने देखा है दोस्तों। और आज भी एक और मौका था, ओम बिरला साहब को सख्ती से पेश आना चाहिए था भाजपा के सांसदों के साथ, उन्होंने कुछ नहीं किया। आज एक और तस्वीर सामने उभर कर आई दोस्तों। राहुल गांधी गुरु तेग बहादुर नगर, दिल्ली के गुरु तेग बहादुर नगर जाते हैं और गरीब श्रमिकों से मुलाकात करते हैं। ये तस्वीरें सामने उभर कर आ रही हैं, वो उन श्रमिकों के साथ मुलाकात कर रहे हैं। मैं जानता हूं आपके जहन में क्या सवाल होगा कि भाई ये तो कैमरे के लिए है, ये तो राजनीति है। बिल्कुल सही कहा आपने, ये राजनीति ही है, मगर कम से कम नेता विपक्ष देश की गरीब जनता से संवाद कायम कर रहा है, यह बहुत अच्छी बात है दोस्तों। और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री, विपक्ष लगातार हमलावर होता रहता है, लगातार मुद्दे उठाता रहता है, मगर मजाल है प्रधानमंत्री मणिपुर पर कुछ कहें। काफी दिनों बाद प्रधानमंत्री का जो है मुंह खुलता है मणिपुर पर। याद कीजिए नीट के मुद्दे पर एक के बाद एक के बाद एक पेपर लीक हो रहे थे, प्रधानमंत्री पूरी तरह से खामोश थे। विपक्ष लगातार हमलावर हो रहा था, यहां तक कि गोदी मीडिया को प्राइम टाइम में डिबेट भी करना पड़ा था। आखिरकार अपने लोकसभा संबोधन में प्रधानमंत्री ने उसका जिक्र किया। हां, आज प्रधानमंत्री ने हमारी विश्व विजेता टीम, हमारी क्रिकेट टीम से मुलाकात की दोस्तों। इसके बारे में मैं अपने न्यूज चैनल पर बात नहीं करना चाहता, क्योंकि यह मेरे लिए एक बहुत इमोशनल लम्हा है दोस्तों, क्योंकि मैं नहीं भूला हूं जब अहमदाबाद में हमें हार का सामना फाइनल में करना पड़ा था, तो इसका असर मुझ पर काफी पड़ा था। और उस रात जब बारबाडोस में हम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप विजेता बने थे, तो मैं आपको बता नहीं सकता मैं कितना खुश हुआ था। आपकी तरह मैं आपके सामने जो मुद्दा उठा रहा हूं ना, वो ये कि देखिए कितना अच्छा लम्हा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमारी विश्व विजेता क्रिकेट टीम के साथ मुलाकात कर रहे हैं। अब कायदे से मैं कार्यक्रम कर सकता था कि एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्ल्ड कप विजेता टीम से मुलाकात कर रही है और एक तरफ राहुल गांधी गरीबों से मुलाकात कर रहे हैं। मैं वो शो नहीं करूंगा। मुझे दिक्कत क्या है मैं आपको बताता हूं। मुझे दिक्कत यह है कि यह तस्वीर सामने उभर कर आती है और भाजपा का जो प्रचार तंत्र है, सोच देखिए दोस्तों, इतनी घटिया है।
वो लोग अचानक ये कहने लगते हैं कि देखिए, जब उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी ने विश्व विजेता टीम से मुलाकात की थी, तब वर्ल्ड कप उन्होंने अपने हाथ में पकड़ा था, मगर जब प्रधानमंत्री ने हमारी विश्व विजेता टीम से मुलाकात की थी तो वर्ल्ड कप पर न सिर्फ उनका हाथ था बल्कि रोहित शर्मा और विराट कोहली का भी हाथ। और यह कहा जा रहा है कि उन्नीस सौ चौरासी में और 2011 में जब भारत को वर्ल्ड कप मिला था तो क्रेडिट लेने की होड़ थी उस वक्त congress के नेताओं में और congress की सरकार में। बिल्कुल सत्ता पक्ष क्रेडिट लेता है, मगर कम से कम इस खूबसूरत मौके को धूमिल तो मत कीजिए, उसका अपमान तो मत कीजिए। हमारी वर्ल्ड कप विजेता टीम आई है और इस पर भी भारतीय जनता पार्टी की घटिया राजनीति जारी है। और जहां तक क्रेडिट लेने की बात है, पलटकर आपसे यह भी तो कहा जा सकता है ना कि अभी कुछ महीने पहले हम जो अहमदाबाद में वर्ल्ड कप फाइनल हार गए थे, आपने क्यों वो मैच अहमदाबाद में रखा? आप मुंबई में भी रख सकते थे, आप ईडन गार्डन्स में भी रख सकते थे, आप मोहाली में भी रख सकते थे, जहां की पिचेस बेहतर थी। आप भी जानते हैं कि क्या प्लानिंग थी। अगर भारत वो कप जीत जाता तो हम सब जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी चुनावों के लिए उसे किस तरह से भुनाता। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, जब गुजरात के चुनावों से पहले नेशनल गेम्स हुए थे, तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्टेडियम से अपना रोड शो किया था। कहने को नेशनल गेम्स, मगर उस पूरे नेशनल गेम्स को जरिया बना दिया था गुजरात में वोट हासिल करने का। तो इसलिए कम से कम भारतीय जनता पार्टी के पास तो कोई नैतिक अधिकार नहीं है कि वो बात करे क्रेडिट लेने की। इस मौके की इज्जत कीजिए। हमारी टीम ने एक शानदार उपलब्धि हासिल की। हम सब इमोशनल हैं, हम सब खुश हैं, हम सब खुश हैं विराट कोहली, रोहित शर्मा, सूर्य यादव, जसप्रीत बुमराह से, पूरी टीम से। इस मौके को एक भारतीय की तरह याद कीजिए। इस तरह की टुच्ची और घटिया राजनीति मत कीजिए, मेरी आपसे अपील है। और साथ ही प्रधानमंत्री से मेरी यह अपील कि जब भी हमारे खिलाड़ी किसी मुश्किल में हैं, तब भी उन्हें फोन करके उनसे बात कीजिए। मैं नहीं भूला हूं, जब हमारी महिला पहलवान सड़क पर प्रदर्शन कर रही थी, जब उन्हें सड़क पर घसीटा जा रहा था, प्रधानमंत्री आपने उन्हें बुलाया भी नहीं था। जबकि मैं नहीं भूला हूं कि जब इन्हीं खिलाड़ियों को ओलंपिक में मेडल मिला था, तब आपने बिल्कुल इसी अंदाज में, जिस अंदाज में आपने हमारी विश्व विजेता क्रिकेट टीम को अपने घर बुलाया, बिल्कुल उसी अंदाज में उन्हीं खिलाड़ियों को बुलाया था और उनके साथ मुलाकात की थी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि भविष्य में जब हमारे खिलाड़ी किसी दिक्कत में होंगे, किसी संघर्ष में होंगे, तो कम से कम प्रधानमंत्री आप उन्हें फोन करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि फोन करने से आपकी गरिमा पर कोई असर नहीं पड़ेगा। सही कहा या गलत कहा?
दोस्तों, आज की तीसरी तस्वीर है कि किस तरह से बिहार में एक के बाद एक पुल गिर रहे हैं, लगातार पुल गिर रहे हैं। हालात इतने गंभीर हो गए हैं कि अब यह मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। जी हां, ब्रजेश सिंह जो कि याचिका करता है वो इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं और एक समिति बनाने की मांग कर रहे हैं कि किस तरह से विचाराधीन जो पुल हैं, जिनका कंस्ट्रक्शन हो रहा है, वो लगातार गिर रहा है और बार बार गिर रहा है, और इससे कहीं ना कहीं सुशासन बाबू की पोल खुल रही है। जी हां, सुशासन बाबू। एक तो मैं समझ नहीं पाता हूं दोस्तों क्यों लोग नीतीश कुमार को अब सुशासन बाबू बताते हैं। माफ कीजिएगा नीतीश जी, ये आपके अतीत का हिस्सा है। अब आप सुशासन बाबू नहीं हैं, क्योंकि चाहे लॉ एंड ऑर्डर हो या गिरते पुल, वो आप पर एक सवालिया निशान है। और फिर आपके सरकार के मंत्री और नेता ये कहते हैं ये कोई साजिश है, अंतर्राष्ट्रीय साजिश कह दीजिए, वो भी कह दीजिए, किसने रोका है आपको। बहरहाल तेजस्वी ये मुद्दा लगातार उठा रहे हैं दोस्तों, लगातार रोज। उन्होंने आज क्या बयान दिया आपके स्क्रीन पर। 4 जुलाई यानी आज सुबह बिहार में एक पुल और गिरा। कल 3 जुलाई को ही अकेले 5 पुल गिरे थे। 18 जून से लेकर अब तक 12 पुल ध्वस्त हो चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इन उपलब्धियों पर एकदम खामोश वह निरुत्तर हैं। सोच रहे हैं कि इस मंगलकारी भ्रष्टाचार को जंगल राज में कैसे परिवर्तित करें। सदैव भ्रष्टाचार, नैतिकता, सुशासन, जंगल राज, गुड गवर्नेंस इत्यादि पर राग अल्पा दूसरों में गुणदोष के खोजकर्ता, कथित उच्च समझ के उच्च कार्यकर्ता, उन्नत कोटि के उत्कृष्ट पत्रकार, सहपक्षकार तथा उत्तम विचार के श्रेष्ठ लोग अंतरात्मा का गला घोंट इन सुशासनी कुकृत्यों पर चुप्पी की चादर ओढ़ सदाचारी बन चुके हैं। बाप रे बाप, इतनी क्लिष्ट हिंदी। वैसे तेजस्वी जी ये खुद पढ़ के भी बताइएगा जितनी क्लिष्ट हिंदी आपने लिखी है। मगर कहने का मतलब यह है, तेजस्वी जो तंज मार रहे हैं उस पर गौर कीजिए। तेजस्वी ये कह रहे हैं कि जो पत्रकार बात बात पर हमारा नाम यानी लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी का नाम जंगल राज से जोड़ते हैं, अब खामोश क्यों हैं? इस पर चर्चा क्यों नहीं हो रही? और बात सही भी है क्योंकि अब मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। यह मामला बहुत गंभीर है। ये निर्माणाधीन पुल हैं जो लगातार गिर रहे हैं। सोचिए अगर ये बन जाएं और उसके ऊपर से लोग गुजरे। तेजस्वी जो मुद्दा उठा रहे हैं वो एक विपक्ष के नेता को करना चाहिए। यही सही मायने में एक विपक्ष के नेता का किरदार है जो राहुल गांधी भी दिखा रहे हैं, गरीब लोगों से मिलकर।
श्रमिकों से मिलकर। यह बहुत जरूरी है दोस्तों, क्योंकि अगर पुल इस तरह से गिर रहे हैं तो सोचिए अगर ऐसे पुल बन जाएं तो कई लोगों की जान पर बनाएगी। और मैं आपको बतलाता हूं कि अपनी आवाज बुलंद करते हुए tejashwi yadav यह भी सवाल उठा रहे हैं कि बिहार एक ऐसा राज्य है जहां दो दो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर्स हैं। बाय the way, पता यह चला है कि माननीय मुरैठा चौधरी ने अपना मुरैठा ही उतार दिया है। tejashwi yadav का बयान देखिए कैसे आज 3 जुलाई को बिहार में एक ही दिन में 4 पुल गिरे। मुख्यमंत्री मौन, दो दो उप मुख्यमंत्री गौण, 18 वर्षों की एनडीए सरकार बताए दोषी कौन। चूंकि बीजेपी बिहार में सत्ता में है इसलिए भ्रष्टाचार और अपराध ना गोदी मीडिया के लिए मुद्दा है और ना जातिवादी मीडिया के लिए। वैसे 6 दलों वाली डबल इंजन सरकार के लिए यह विचित्र स्थिति है कि 15 दिन में हजारों करोड़ के 10 पुल गिरने के बाद भी उन्हें विपक्ष को दोषी ठहराने के लिए कोई बहाना ही नहीं मिल रहा है। दोस्तों, कहने को तेजस्वी तंज मार रहे हैं, कह रहे हैं कि देखिए मीडिया तलाश रहा है कि किसी तरह से तेजस्वी पर दोष मढ़ा जाए। तेजस्वी मजाक कर रहे हैं, मगर इस मुद्दे को मजाक में टाला नहीं जा सकता, क्योंकि इसका सीधा नाता आपकी सुरक्षा के साथ है, आपकी जान के साथ है। ये जो पुल गिर रहे हैं, सोचिए जो पुल बन चुके हैं, जिन पर आप सफर कर रहे हैं, उनका कोई ऑडिट नहीं है, उनकी कोई पूछ नहीं है। अरे उनकी पड़ताल होनी चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं कि सुप्रीम कोर्ट जल्द इस मामले में दखल दे और जल्द फैसला सुनाए, क्योंकि बिहार के तमाम पुल्स के ऑडिट की जरूरत है। और अगर यह ऑडिट नहीं हुआ तो मैं नहीं जानता हूं आने वाले दिनों में कौन सी बड़ी त्रासदी जो है वो सामने आएगी। मैं उम्मीद करता हूं हम सबका ध्यान इस तरफ जाएगा, क्योंकि आप और हम इस देश के नागरिक हैं और नागरिक होने के नाते हमारा कर्तव्य है कि हम इन मुद्दों को उठाएं। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार। स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये 3 विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।